हरे कृष्णा दोस्तों, स्वागत है आपका CGPSC VYAPAM में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि छत्तीसगढ़ में पहले आदिवासी मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय जी को बनाया गया है और इसके बाद जो आगे की प्रक्रिया है वो आगे बढ़ेगी। जैसे आप सभी जानते हैं कि राजभवन में जाने के बाद सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे और उसके बाद शपथ ग्रहण समारोह होगा। और शपथ ग्रहण बताया जा रहा है कि लगभग तेरह दिसंबर के आसपास जो है वो शपथ ग्रहण हो सकता है। इसका मतलब साफ हो जाएगा कि बुधवार को आपको जो सरकार का मुख्यमंत्री जो है वो शपथ लेगा। इसके साथ ही उस दिन क्या मंत्रिमंडल का भी जो है अन्य लोगों का शपथ ग्रहण होगा कि नहीं होगा, ये तो देखने वाली बात है। लेकिन युवाओं की जो मांग है वो ओ.पी चौधरी सर को डिप्टी सीएम बनाने की मांग चल रही है। कारण बहुत सारे हैं, क्योंकि देखिएगा जो पाँच सालों में भर्ती के संबंध में जितनी भी अनियमितताएं हैं, चाहे रुकी भर्ती हो, चाहे जो भर्ती 2014 से नहीं आई हो, 2018 से नहीं आई हो, उस संबंध में चर्चा हो, या डाटा एंट्री ऑपरेटर के संबंध में सन 2019 को जो एक प्रकार से काला आदेश निकाला गया था कि आपको प्रमाण पत्र चाहिए के संबंध में, तो वो भी आदेश को पलटने के लिए कहीं ना कहीं युवाओं की मांग है। और इस सभी मांगों को एक कहना चाहिए पढ़ा लिखा व्यक्ति या एक बोल सकते हैं आईएएस ऑफिसर जो रह चुके हैं वो इसको भली भांति तुरंत जो है समझ सकते हैं और त्वरित गति से इस पर निर्णय लेने का जो है अपना एक सक्षम रहते हैं वो। तो इस कड़ी में युवा भी एक मांग है युवाओं की तरफ से कि ओ.पी चौधरी सर को एक डिप्टी सीएम जो है बनाया जाए और उनको एक अच्छा पोर्टफोलियो दिया जाए, ताकि युवाओं के प्रति और छत्तीसगढ़ के विकास के साथ साथ युवाओं का भी विकास जो है, जो पिछले युवाओं का जो आरोप लगाते हैं युवा की पाँच सालों में उनकी जो आर्थिक स्थिति, मानसिक स्थिति और शारीरिक स्थिति जो है बेहद ही लचर थी। तो अब देखने वाली बात है कि पार्टी जो है इस पर क्या निर्णय लेती है, लेकिन कहीं ना कहीं युवाओं की मांग को बताना भी महत्वपूर्ण है और साथ-साथ युवाओं के अन्य मुद्दे भी है। फिलहाल आप लोगों को इस वीडियो में सिर्फ बताने का मकसद ये था कि मुख्यमंत्री जी का ऐलान हो गया है और अब जो है पूरा मंत्रिमंडल का गठन होगा और उसके बाद युवाओं के संबंध में पिछले पाँच साल में भर्ती से जितनी भी अनियमितताएं हैं, जैसे कि जो डाटा एंट्री ऑपरेटर भर्ती के संबंध में जो एक काला आदेश निकाला गया था टाइपराइटर का जो प्रमाण पत्र का, उसको पलटना है। साथ में बहुत सारी और भी ऐसे आदेश है जिसको बोल सकते हैं पलटने के लिए युवा जो है कंटिन्यू प्रयासरत है। तो अब ये देखने वाली बात है आगे क्या होता है। फिलहाल जो कुछ भी होगा आपको बता दिया जाएगा। वीडियो को यहीं तक, और जितनी भी मांग के स्वरूप में वीडियो है उसको मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल आशा करता हूं कि वीडियो जो है आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर, लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।